बस पाँच मिनट में आपको कुछ अच्छे इंपॉर्टेंट Sentences को आपको इंग्लिश में कन्वर्ट करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि उसका मतलब क्या होता है। आज हम देखेंगे वाई, जो क्यू मतलब जो इंग्लिश में जो वाई होता है, इस वाई के प्रयोग से अलग अलग Sentences हम कैसे बना सकते हैं। वाई को हिंदी में हम कहेंगे क्यू क्यू। तो जब इंग्लिश में हम जब वाई शब्द बोलते हैं तो हिंदी में हम उसका मतलब होता है उसका क्यू। तो अभी इस वाई से हम देखिए अलग अलग Sentences बनाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपके लिए थोड़ा टाइम सेव करने के लिए मैंने यहाँ पे लिख कर रखा है, बारिश क्यों होती है, बारिश क्यों होती है। तो यही वाक्य अगर इंग्लिश में लिखना है तो हमें कुछ इस प्रकार लिखना होगा। अभी देखिए बारिश क्यों होती है, तो why does it rain. अभी क्योंकि वाई ये क्वेश्चन है तो इसीलिए हम यहाँ पे लिखेंगे क्वेश्चन मार्क, ये बहुत ज़रूरी है। तो why does it rain, बारिश का मतलब होता है रेन और क्यों का मतलब होता है वाई, ठीक है। Why does it rain, बहुत ही आसानी से। अभी देखिए नेक्स्ट, वह ऐसा क्यों करेगी, वह ऐसा क्यों करेगी। तो ये अगर हमें इंग्लिश में लिखना है तो हमें लिखना होगा why would, why would she do that, why would she do that, question mark. ये देखिए why would, why मतलब क्यों, she do that, why would she do that. तो ये सेंटेंस इजीली कन्वर्ट होता है, इजीली आपको इंग्लिश में कन्वर्ट करके मैं दिखा रहा हूँ। क्यों रो रही हो, ये कुछ ऐसे Sentences जो हमेशा आपको यूज करने होंगे। क्यों रो रही हो, क्यों रो रही हो, तो इसका इंग्लिश में कुछ इस प्रकार बनेगा sentence, why are you crying, why are you crying. ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, क्यों रो रही हो, इसका मतलब इंग्लिश में होता है why are you crying. ये वो Sentences है जो हमें अपने daily लाइफ में हमेशा यूज करने होते हैं। अभी देखिए अगला सेंटेंस, तुमने यह सब क्यों किया, तुमने यह सब क्यों किया। अभी इसका इंग्लिश में हम देखेंगे कैसा बनता है sentence, why, why did, did you do all this. देखिए question mark, why did you do all this.
मतलब तुमने यह सब क्यों किया? अभी देखिए अगला सेंटेंस देखेंगे दोस्तों, बस पाँच मिनट में आपको बहुत सारे Sentences दिखाने वाला हूँ। वे क्यों भाग रहे हैं? वे क्यों भाग रहे हैं? अब यही सेंटेंस आपको इंग्लिश में कुछ इस प्रकार करना है। Why are they, वे मतलब they, why are they running, भागना मतलब रनिंग, तो वाई आर दे रनिंग, वे क्यों भाग रहे हैं, वाई आर दे रनिंग. अगला सेंटेंस देखेंगे, तुमने मुझे क्यों पूछा? तुमने मुझे क्यों पूछा? तो यही सेंटेंस अगर आपको इंग्लिश में करना है तो आपको बोलना होगा why did you ask, पूछना मतलब आस्क और मुझे मतलब me, why did you ask me, ये देखिए why did you ask me, ये सेंटेंस होता है इसका इंग्लिश में। अभी आखिरी दो Sentences देखेंगे। वह यहाँ क्यों था? वह यहाँ क्यों था? इसका इंग्लिश में कुछ ट्रांसलेशन इस तरीके से होगा, why was was he here, why was he here मतलब वह यहाँ क्यों था। यहाँ, यहाँ मतलब हेयर, यहाँ का मतलब होता है हियर, वह मतलब यहाँ पे ही है, ठीक है, वाई मतलब क्यों और था का है वॉज, ठीक है। तो ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है, वाई वॉज ही हियर. तो हमने देखा, अभी देखिए आखिरी सेंटेंस हम देखने वाले हैं यहाँ पे भी अपना, आकाश इतना नीला क्यों है? आकाश इतना नीला क्यों है? अब इंग्लिश में कुछ इस प्रकार आएगा, why is the sky so blue. ये देखिए यहाँ पे आकाश मतलब स्काई, नीला मतलब होता है ब्लू, क्यू का मतलब वाई जैसे हमने देखा है, सो मतलब इतना, ठीक है। तो why is the sky so blue, आकाश इतना नीला क्यों है, why is the sky so blue. तो देखिए दोस्तों, बस पाँच मिनट, पाँच से छः मिनट के टाइमिंग में मैंने आपको इतने सारे Sentences दिखाने की कोशिश की है। दोस्तों इंग्लिश बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, बस आपको पंद्रह से बीस मिनट या आधा घंटा आपको रोज़ ट्राई करना है, बस कोशिश करना मत छोड़िए। नाइन्टी डेज़ में आपकी लेवल एक काफ़ी अच्छे लेवल, आप मीडियम लेवल पे, बिगिनर से एक मीडियम लेवल पे अच्छे से आ सकते हो। बस ट्राई करते रहिए, कोशिश करते रहिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care.